हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Frontier Academy में। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है GEOMETRY। तो चलिए शुरू करते हैं। ये GEOMETRY में हम एक मिनट देखिए, GEOMETRY में जो रिलेटेड टॉपिक है, एक तो GEOMETRY है खुद, शेप्स, सॉलिड एंड मेजरमेंट। ठीक है, हम GEOMETRY से शुरू करते हैं आज। GEOMETRY है क्या, डेफिनेशन देख लेते हैं बेसिक। ये देखिए, study of points, lines, solid, shapes, curve, plane etcetera is called geometry. Means बिंदु और रेखा, ठोस, आकृति, वक्र, समतल आदि के अध्ययन को ज्यामिति कहा जाता है। ठीक है, अब देख लेते हैं इन्हें वन बाय वन सबको चेक करते हैं। ठीक है, अभी देखिए पॉइंट, पॉइंट क्या होता है। पॉइंट देखिए, जैसे ये, ये पॉइंट है, ये पॉइंट है, ये, ये सारे पॉइंट ही हैं, सभी को पता होगा। अभी देखिए इनका देखते हैं पॉइंट क्या होता है। पॉइंट का कोई साइज नहीं होता, जैसे ये है, कोई साइज है इसका? नहीं, कुछ नहीं है। विड्थ, चौड़ाई होती है? कुछ नहीं होती। लेंथ, लेंथ भी नहीं होती। एरिया, एरिया भी नहीं होता, ना ही वॉल्यूम होता। ठीक है, तो पॉइंट मान लो ऐसे, ये एक्स है, सॉरी ये वाई है और ये एक्स है, तो यहाँ कोई पॉइंट है, तो ये एक पॉइंट है। ठीक है, अब ये देखिए पॉइंट से आगे चलते हैं। लाइन, लाइन क्या होता है? लाइन अगर मैं बहुत सारे पॉइंट बना दूं, जैसे ये, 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 ये बना देता हूँ यहाँ भी, तो क्या होता है? Combination of point. लाइन क्या होता है? कॉम्बिनेशन ऑफ पॉइंट्स, तो हम लाइन कहते हैं। ठीक है, जैसे कि ये एक लाइन है, ये एक लाइन है, ये एक लाइन है। अब ये देखिए लाइन की ना कोई लिमिट नहीं होती, ये यहाँ भी बढ़ती रहेगी, यहाँ भी बढ़ती रहेगी, ना तो कोई इसका एंड है, ना ही कोई डेफिनेट लेंथ होती है इसकी। अभी देखिए लाइन हैज़ वन डायमेंशन। क्यों वन डायमेंशन क्यों है? या तो लाइन ऐसे होगी या ऐसे होगी या ऐसे होगी, तो एक ही डायमेंशन में जा रही है ये, कोई दो डायमेंशन नहीं होती। डायमेंशन का मतलब होता है, ये देखिए ये एक्स है, ये वाई है, ये दो डायमेंशन है, और थ्री डायमेंशन तो ये जेड, ऐसा होता है। तो इसकी ना तो कोई वन डायमेंशन होती है, कोई एंड नहीं होता, कोई लेंथ नहीं होती। ठीक है, अब ये देखिए लाइन सेगमेंट क्या होता है। मान लो ये कोई लाइन है, ठीक है, अब इसमें मैं कोई पॉइंट ले लूँ, यहाँ ए यहाँ बी, तो ये क्या हो गया इसका लाइन सेगमेंट। अब इसकी जो है इसकी लेंथ होगी, मतलब इसका हमें पता होगा कि ये एक मीटर है, दो मीटर है या कुछ भी है, मतलब तो हमें सेगमेंट का तो पता होगा, लेकिन लाइन जो होगी ना उसकी मतलब इनडेफिनेट लेंथ होती है। ठीक है, अब ये देखिए शेप्स में आ जाते हैं, टू डायमेंशन।
ये क्या है, टू डायमेंशन है। क्यों है? मान लो कि ये इसकी लेंथ है और ये इसकी हाइट है, दो डायमेंशन हो गई, ठीक है। अभी देखिए ट्रायंगल, ये भी दो डायमेंशन में, अगर मैं दो डायमेंशन कैसे, ये देखिए बना के दिखाया था, ये एक्स है, ये वाई है, तो इसका यहाँ भी कुछ वैल्यू है और ये हाइट है इसकी, तो ये हाइट है और ये क्या है इसकी लेंथ, टू डायमेंशन, ठीक है। ये क्या है, सर्कल, ये भी टू डायमेंशन है, यहाँ भी कुछ है इसका, मान लो ये इसकी रेडियस है और ये पूरी इसकी, ये ये भी रेडियस है लेकिन ये इस साइड है, ठीक है। अभी देखिए ये क्या है, रेक्टेंगल, तो ये ये भी टू डायमेंशन है, ये लेंथ है, ये हाइट है, ठीक है। तो ये सारी जितनी भी टू डायमेंशन है। अब थ्री डायमेंशन पर आ जाते हैं। ये क्या है, सिलेंडर, तीन डायमेंशन है। देखिए थ्री डायमेंशन का मतलब क्या होता है कि हम उसके अंदर कुछ रख सकते हैं, मतलब उसका कुछ वॉल्यूम होगा। जैसे कि आप मान लो सिलेंडर है, सिलेंडर के अंदर क्या होती है, गैस होती है, तो मीन्स कुछ रख सकते हैं, कुछ वॉल्यूम है उसके अंदर। ऐसे ये देखिए ये क्या है, क्यूब, इसमें भी बॉक्स आपने घर में देखे होंगे, अपने बॉक्स होते हैं, तो उसमें भी हम सामान वगैरह कुछ रखते हैं, कुछ भी रखते हैं। मीन्स सिंपल सामान के चलिए थ्री डायमेंशन क्या है कि जिसके अंदर आप कुछ रख सकते हो, तो थ्री डायमेंशन है। टू डायमेंशन है मीन्स पेपर हो गया, कुछ रख नहीं सकते, बस उसका लेंथ होगा और हाइट होगी। इसमें क्या होगा, इसमें देखिए लेंथ भी होगा, ये आपकी हाइट मान लेते हैं और ये आपकी विड्थ, मीन्स लंबाई, ये आपकी ऊंचाई और ये आपकी चौड़ाई, ठीक है। अब ये देखिए ये क्या है, कोन। तो कोन आपने, मैं बताता हूँ कोन, जैसे टेंट देखे होंगे आपने, तंबू खड़े होते हैं, तो ये तंबू की तरह मान के चलो, ये भी थ्री डायमेंशन है। तो ये जितने भी आपके थ्री डायमेंशन होते हैं। अब ये देखिए ये कर्व है। कर्व क्या होता है, कुछ नहीं होता कर्व। जैसे ये कोई सर्कल है, उसका अगर मैं कोई पार्ट ले लूँ, मान लो इतना पार्ट, तो ये क्या हो गया कर्व। अब ये भी कर्व है, ये लाइन है एक कर्व की फॉर्म में ऐसे, ठीक है। अभी देखिए प्लेन, अभी तक मैं बात कर रहा था one dimension, two dimension, three dimension. तो है क्या डायमेंशन का मतलब, ये देखिए ये होता है एक्स, ये होता है वाई, ये होता है जेड, ठीक है। तो अगर खाली एक्स और वाई मीन्स या तो वाई है या खाली एक्स है, तो ये आपका वन डायमेंशन होते हैं। अगर वाई भी है एक्स भी है तो ये टू डायमेंशन है।
और ये X Y Z means plane. आपने देखो घर देखा होगा, घर में क्या होता है, तीन डायमेंशन होता है। घर की आप देखना लेंथ भी होगी, हाइट भी होगी और एक विड्थ भी होगी। तो जो घर का है बिल्कुल सिंपल सा एग्जांपल है, इमेजिन करो घर को और वो थ्री डायमेंशन, ठीक है। अब ये देखिए एंगल का भी पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। एंगल क्या होता है? एंगल होता है कि जब कोई दो लाइन मिलती है तो उनके जो बीच का जो वो गैप होता है ना, उसे हम एंगल कहते हैं। जैसे मान लो ये है, एक लाइन ये है और एक लाइन ये है, इनके बीच का गैप ये है थीटा, तो ये क्या है, इसका एंगल है। अभी देखिए एंगल भी तीन टाइप के होते हैं, तो जनरल बता रहा हूँ मैं, ठीक है। तो देखिए पहला ये है, ये क्या है, ये 90 डिग्री से कम है, ठीक है। मीन्स अगर इसे एक्स मान लो तो ये लेस देन 90 है, तो ये क्या हो गया, न्यून कोण, मीन्स एक्यूट एंगल। अब मान लो ऐसा हो कुछ और ये 90 डिग्री हो, ये 90 डिग्री, तो ये क्या है, राइट एंगल, समकोण, ठीक है। और कोई ऐसा हो तो ये क्या है, 90 डिग्री से ज़्यादा है, तो ये क्या हो गया आपका ऑब्ट्यूज एंगल, अधिक कोण, ठीक है। देखिए जितना भी मैं पढ़ा रहा हूँ ना, ये ये CTET PAPER 1 MATHS उसी के अकॉर्डिंग पढ़ा रहा हूँ, ना बिल्कुल कम ना बिल्कुल ज़्यादा, क्योंकि ज़्यादा पढ़ाऊँगा तो आना तो है नहीं, कोई फ़ायदा भी नहीं है, कम पढ़ाऊँगा तो आपके मार्क्स कम आएंगे। तो बिल्कुल एग्जैक्ट जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आए उसके अकॉर्डिंग ही पढ़ा रहा हूँ मैं। तो प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चन आते हैं वही मैं आपको बता देता हूँ क्या क्वेश्चन आते हैं। जो क्वेश्चन आते हैं ना प्रीवियस ईयर में जो भी आए, वो आपका पूछेगा लेंथ, एरिया, वॉल्यूम, ठीक है। इन्हीं में से क्वेश्चन आएंगे जो भी आएगा, और इसके अलावा कोई क्वेश्चन नहीं आता। तो लेंथ, एरिया, वॉल्यूम ये सब निकालने के लिए पहले हमें ये सब पता होना चाहिए कि सॉलिड क्या होता है, ये टू डायमेंशन क्या होता है, क्योंकि इन्हीं का आएगा। मान लो क्वेश्चन जैसे आ जाएगा ये है, ये क्या है, स्क्वायर है, तो बोल देगा कि इसकी साइड बता देगा और पूछेगा कि आपको इसका एरिया निकालना है। तो जब आपको पता ही नहीं होगा कि स्क्वायर क्या होता है तो आप उसका एरिया निकाल ही नहीं पाओगे, मीन आप इमेजिन नहीं कर, नहीं कर पाओगे कि स्क्वायर होता क्या है। इसलिए मैंने सारा इमेजेस के साथ दिखाया है। अब इसमें आएगा जैसा क्यूब है, इसका वॉल्यूम पूछ लेगा। जब आपको पता ही नहीं होगा कि यार क्यूब दिखता कैसा है तो आप वॉल्यूम कैसे निकाल पाओगे। इसमें जितना भी है ना सारा इमेजिन का खेल होता है कि आप इमेजिन कर पाओ चीज़ों को। मीन जो भी इमेज है, मान लो सिलेंडर आए तो आप इमेजिन कर पाओगे यार सिलेंडर कैसा होता है, सिलेंडर मीन्स ये है कुछ। अगर वो क्यूब पूछे तो क्यूब पता हो, कौन पता हो कि कौन कैसा होता है, ठीक है। तो आज के चैप्टर में इतना ही है, बेसिक था बिल्कुल। नेक्स्ट में हम पढ़ेंगे मेंसुरेशन, इसी में हम सारा ये पढ़ेंगे लेंथ, एरिया, वॉल्यूम, ठीक है। तो बस thank you, thank you very much.